बच्चो आज हम डिस्कस करेंगे फिजिक्स क्लास एविन का चैप्टर नमबर 4 का क्वेशन नमबर 4.15 बच्चो ये क्वेशन में इसले डिस्कस करना चाह रहा हूं क्यूंकि इसमें इंपोर्टन लॉजिकल कंसेट है जो मुझे काफी जगए नेट पे सही नहीं लगा और उसका कारण है वो मैं आपको पूरा बताऊंगा इस वीडियो को पूरा मिस मत करना पूरा देखना ताकि आपको पता चले कि कहां कहां पे कोई मिस्टेक्स हो रही है ठीक है एक आप जगए नेट पे ठीक सॉलुशन भी है लेकिन क्योंकि ज़्यादा तर जो सॉलुशन है वो सही नहीं है अब मैं बताऊंगा क्यों सही नहीं है उससे आपको पता चलेगा कि ये गाप कैसे फिल अप हो रहा है मतलब ये जो कमी आ रही है उसको मैं दूर करने के कोशिश कर रहा हूँ तो चल्व बहुत सबसे पहले question देखते हैं क्या है question देखने में simple है क्या करता है the ceiling of a long hall is 25 meters high एक ये xn ये y axis है ये x axis है means ये height और ये लंबाई के लिए draw कर रहे है height की hall कितनी है challenge सबसे important diagram सबसे जरूरी है ताकि आप खुद समझ सको तभी तो आप उसो solve भी कर पाऊगे ठीक है सेरफ solutions रटने से आपको knowledge नहीं आएगी जब आप question को ढंग से analyze करोगे तभी आप आपएगा see क्या बता रहा है the ceiling of a long hall is 25 meters high fine ठीक है what is the maximum horizontal distance चलन question परते हुए important points underline कर लेने चाहिए हमेशा यह important points और important data जो हमें मिल रहा है इसमें क्या है the ceiling of a long hall is 25 meter high 25 meter high what is the maximum horizontal distance क्या पूछ रहा है हम से maximum horizontal distance ठीक है जब आप बाल भैकी जाती है with a speed of 40 meters per second ठीक है or it can go without hitting the ceiling of the hall suppose यह hall की ceiling है कुछ यहाँ पर क्या height दी उसने उसने height यह बताई है this is 25 meters high 25 meter high है उची है ball फैकते है उन्हों कहरा है ball ऐसे फैका जाए lost is to 40 meters per second ball ऐसे फैकी जाए यह बस touch हो यहाँ पर यह बस touch हो ठीक है unchallensive यह जो motion है यह है projectile motion अगर यह angle सपोस theta है तो आप लोग को पता है पूछ क्या रहा है simply यह वाली height पूछ रहा है मतलब range पूछ रहा है अगर height height बी गई है अब आपको पता है height का formula h is root क्या होता है v square sin theta यह भी square होता है v square sin theta या v sin theta का whole square upon 2g ठीक है और range का क्या formula होता है यह भी आपको पता है यह होता है v square sin 2 theta upon g ठीक है theta यह g acceleration due to gravity velocity दी गई है आपको आपको क्या-क्या data दिया है आपको है given you have been given v is equal to 40 meters per second यह दिया गया है height मतलब h is equal to 25 meters 25 meter यह भी दिया गया है theta नहीं पता g हमें पता है g की value क्या होती है 9.8 meters per second square जैसा question में अगर नहीं दिया है हम यह मानते है अगर दिया हुआ है तो जो value है suppose 10 या कुछ भी उसको मान लेते है चलिए दूसरी एक और आज़त questions में इस में usually values substitute नहीं करता क्यों नहीं करता क्योंकि कहीं बार क्या होता है कुछ-कुछ values cancel उधाती है या तो substitute करने है तो आराब से substitute करनेंगे last में तो पहले वैसे करके देखते है जैसा normal solutions सब जगे दिया हिया है क्या निकालते है इसमें H दिया हुआ है तो हम substitute करते है 25 is equal to V square मतलब 40 square into sin square theta upon 2G ठीक है 2G 2 into 9.8 इसको solve करते है इसको यहां ले गए 2 into 25 into 9.8 multiply करा क्या गया 50 into 9.8 upon 40 का square this is equal to sin square theta ठीक है इससे इसकी value solve करते है इते निकल के आती है we get sin theta challenge sin theta is equal to 0.533 ठीक है solve करा root कर दिया और इससे क्या आता है theta की value निकलते है वही sin inverse इतना sin inverse 0.533 which is equal to 33.6 degree ठीक है अब चिर्वेन जो देखो इसमें जो catch है CBSC board में आपको ना calculator दिया हुआ रहता है ना ही ये trigonometric tables बगार दिया रहते हैं कि आपको ये value determine हो जाए ये value पता सब जाए ऐसा कैसे होगा भई हम सबके दिमाब में computers तो fit है नहीं कि हमें ये degree पता दा जाए ठीक है तो इस solution को तो मैं disregard करता हूँ ठीक है कि भई ये solution ठीक नहीं है यहाँ से theta निकला theta की value यहाँ पर substitute करो r की value आ जाएगी easy 40 square into sin 2 theta 2 theta क्या हो गया 66.6 into 2 12 12 it will be 67.2 67.2 substitute करके यहाँ पर value substitute करो r आ जाएगा but चिलेन अगर आप exam में कर रहे हो ये question तो ये कैसे आएगा ये तो आया नहीं सकता तो हमें कुछ और सोचना पड़ेगा so let us think सी चिलेन sin square theta यहाँ पर क्या होता है यहाँ से value देखो sin theta आपका निकल के आ रहा है ये है 50 into 9.8 कितना होता है it is equal to 100 into 4.9 that is 490 यह आता है 490 upon 40 का root मतब root 490 upon 40 basically यह आया sin theta अब चिलेन यहाँ पर क्या करना है आपको निकलना है r r is equal to v square sin 2 theta sin 2 theta में आप formula substitute करो sin 2 theta का वो क्या होता है sin 2 theta का formula होता है sin 2 theta का formula होता है 2 sin theta cos theta trigonometry में आपनी यूज करा है see physics में mathematics, chemistry बहुत कुछ आएगा अब यह तो है निए पढ़ाई segregated हो जाए है न यह तो होता निए कि आप अगर आप बेटे हो तो आप किसी के भाई ना हो है न similar way in this आपकी maths, physics में maths भी बहुत यूज होगी class 11 में और आगे maths, physics, chemistry एक दूसरे में जाती है आसान भी पढ़ता है so 2 sin theta cos theta होता है formula upon g ठीक है सर इतना भी आसान है sin theta की value लगा तो यहाँ पे लेकिन फिर cos theta क्या क्या करेंगे अब थोड़ा सा और दिमाग लगाने जब आपने यह formula लगाया है यहाँ पे तो cos theta आप ध्यान दोगे हमें क्योंकि sin theta की value पता है या तो आप क्या करो sin theta is equal to perpendicular upon hypotenuse यह use करो इस से क्या करो x square minus p square होता है base cos theta क्या होता है base upon hypotenuse वो लगा दो या simply आपको होता है cos theta क्या होता है 1 minus sin square theta इसका under root यह लगा दो तो इसको लगा के देखते हैं आप इस equal to v square into 2 into sin theta into मैंने बोला ना मैं values last में substitute करता हूँ usually ताकि कोई mistake ना हो sin theta into root of 1 minus sin square theta ठीक है upon g यह क्या हुआ equal to अब यहाँ पर आप values लगा सकते हो sin theta की हमें value पता है sin square theta की भी पता है 1 minus sin square theta भी कर सकते है is 40 square into 2 into sin theta की value यहाँ से root 490 upon 40 into root of इसका whole root किसका 1 minus sin square theta sin square theta क्या है sin square theta है children what is this 490 upon 40 square ठीक है यह पूरा divide by g तो g भी मीचे आजाएगा यहाँ पर g क्या आगया into 9.8 अब यह कैसे solve होता है आगे I'll rub this ठीक है तो देखो यहाँ पर अब यहाँ पर देखो इसको इसको आगे लिखते हैं इसका आया equal to आया 40 square into 2 into root 490 upon 9.8 into 40 into यह क्या हुआ 40 square minus 490 root of 40 square minus 490 upon 40 square का root क्या होता है 40 यहाँ से बच्चो देखो 40 square और 40 40 cancel हो गया 2 से यह हो जाता है 4.9 अब इसको आप solve करोगे तो आप देखोगे आपका answer आजाएगा इससे same same मतलब क्या आप जो बुक में है that is equal to nearly 150.5 meters तो चिलिन अगें इस question में एक और बाए highlight बता दूँ क्या क्या था देखो main चीज सबसे पहले question समझो important points को underline करो या note करो read it like a detective detective की तरह पढ़ो main main points दिमाग में आगया अच्छा यह है velocity दे रही है height दे रही है maximum horizontal distance निकालना है hour निकालना है और कुछ नहीं hour निकालना है main okay दूसरी चीज वो क्या है without hitting the ceiling of the ball मतलब ऐसे फै कि जाए कि healing को ceiling को hit ना करें मतलब जस्चूती भी निकले जस्चूती भी निकले मतलब maximum height कितनी पच्चेस पच्चेस ज्यादा करेंगा तो hit कर जाएगा obviously खीक है तो यह point यहाँ पर ध्यान देना है so children this question and this is what I suppose यह इसका logically correct answer है क्यों क्योंकि अगर आप theta निकालो के actual वो तो हमे वो हम पते हैं कैसे कर सकते हैं न हमारे पास calculator है न यह trigonometric tables है so this method will be more fruitful इसमें अब कोई confusion हो तो बताओ आप लोग को कोई और questions पूचने है class 11 physics related तो वो भी पूच सकते हैं चलो thanks for your time and share this with others अपने और दोस्तों से भी share करना ताकि आपको और दूसरों को भी यह utilize हो सके thank you